हम लोगों का तो एक ही अप्रादरा हमने पार्टियों को वोट देना शुरू कर दिया अगर हम अच्छे व्यक्ति को वोट देना शुरू कर देते तो हरे एक पार्टि वाले अच्छे व्यक्ति को टिकर देना शुरू कर देते फिर इस मुल्क में पार्टियां चुनाव हारती, मुल्क कभी भी चुनाव नहीं हारता, क्योंकि जो भी जीत कराते, वो अच्छे लोग ही जीत कराते, अभी तो खेर मोधी जी बन गए हैं, बदाई देता हूंने, वो हम दोनों इंटेलिजन्ट है, उनके बाद, मेरे बाद में उन्हीं का नंबर आता है, बस यह मैं ज्यादा इंटेलिजन्ट हूं क्योंकि मेरे साथ लुगाई रहती है, वो रोज मुझे तपाती है, तपाती है, तो मैं निखरा हुआ सोना हो गया बस और के बाद, उन्होंने भी ऐसी बात कह दी, कोई पकड़ी नहीं सकता, मैंने तारीख बता ही न असन बता है, बिगाड़ो क्या बिगाड़ो इसका, मैंने भी अपनी लुगाई से का था, तुझे प्यार करूंगा, चालीस साल होगे, रोज भूसी भी गप करे रहा है, यह तो मोधी जी बुलंदियों पर तो हमने पहुचा दिया है, ठीके रहना तुम बोले, आपकी कसम गर में जैर खाने को भी पैसे नहीं है, मैंने जरह फिर से देख ले, बोले, आपकी मा की कसम जैर खाने को, ना अपनी खाई, ना अपनी मा की खाई, मेरी मा की खाई और मेरी खाई, और महा से जी, आठ तारीख को, साथ तारीख को, उसने कसम खाई, जैर खाने को पैसे नहीं है, आठ को नोट बंदी होगी, और नो तारीक को इतने रुपे निकर आया कि पूरा इंदुस्तान जह रखा सकता है, तब पता लगा, लुगाई हमेशा जूटी बोलती है, पती से कभी सत्ता नहीं बोलती है, मैं तो थोड़ी बहुत तिफसी दे सकता जिन्दगी में, क्योंकि हमारे मुल्क में सत्ता बदलती है, विवस्ता नहीं बदलती, चेहरे बदलते हैं, चरित्र नहीं बदलता, मुखोटे बदलते हैं, मन नहीं बदलता, हम राजा का चेहरा बदलते हैं, वो अपना करेक्टर कोई भी नहीं बदलता, कोई फरक नहीं परता इस देश में राजा रावन हो या राम जनता तो बिचारी सीता है रावन राजा हुआ तो बनवास से चोरी चली जाएगी और राम राजा हुआ तो अगनी परिक्सा के बाद फिर बनवासों भेज़ती चाहेगी और कोई फरक नहीं परता इस देश में राजा कौरव हो या पंडव जनता तो बिचारी द्रोब्दी है कौरव राजा हुए तो चीरहरन के काम आएगी और पंडव राजा हुए तो जुए में हाट दी जाएगी और कोई फरक नहीं परता इस देश में राजा हिंदू हो या मुसल्मा जनता तो बिचारी रास है हिंदू राजा हुआ तो जला दी जाएगी और मुसल्मान राजा हुआ तो दफना दी जाएगी और मैं आप सबसे एक ही बात कहना चाहतू कितने भी अमीर हो जाओ कभी जिंदगी में किसी गरीब का दिल मत दुखाना और आपका आश्रवाद चाहूँगा और अमीरी की अमरीका में चले जाएगी सबी भारती मिलेंगे आपको सब्रे दुखे मिलेंगे कोई आखर यही नहीं कहता सेट बड़ा भूखा मुझे रोटी खिला दे पंक्ती अच्छे लगे तो आपका आश्रवाद चाहूँगा याद रख लेना अमीरी की अकड अभी तक रहती है जब तक गरीबी उसे निहारती रहती है निहार ना बंद कर दे तो हमारी अकड भी खतम हो जाती है नदी ने अकरते हुए कुवे से कहा तेरी क्या वकात है तुझे पता है कहा नदीर कहा बिचारा कुवा लेकिन कुवे का जबाब सुना अच्छा लगे कहीं कविता लगे तो आपकी तालियां चाहूँगा नदी ने अकरते हुए कुवे से कहा तेरी क्या वकात है तुझे पता है कुवा हाथ जोड़ कर बोला बहन जी भटकाओ ठैराओं में कुस्तो फर्क होता ही है फर्क इतना ही है कि तुम प्यासे के पास जाती है तुम उपर से नीचे की ओर जाती हो इसलिए मीठे से खारी हो जाती हो मैं नीचे से उपर की ओर आता हूँ इसलिए मीठा का मीठा ही रहता हूँ अपने लेवल से उपर उठोगे तो मीठे हो जाओगे अपने लेवल से नीचे गिरोगे तो खारे हो तो वे चले जाओगे साहब और व्यापार हो या कोई भी हो साहब व्यापार में उड़ने की कोशिस नहीं करनी चीए बढ़ने की कोशिस करनी चीए और मैं एक बात बता दूँ कितने भी बढ़ने आप व्यापार में खूब तरक्की करना आप बस एक बात देखते रहे न कि तुमारे पाउने जमीन तो नहीं छोड़ी है वाँ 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 चावाँ जावाँ आपके पाउने जमीन नहीं छोड़ी तो बढ़ पाए अगर पाउने उड़ने की कोशिश करते तो कभी इस तरक्की को आप पासिल नहीं कर पाते तब कहना सहता हूं उचाई नहीं होती है पतं की बात अच्छी लगे तो समर्थन करना उचाई नहीं होती है पतं की उचाई होती है पेड की कि जितना बड़ा होता है उतना ही धर्ती में गड़ा होता है माया सही जी आपकी depth आपकी height है अगर आप में depth नहीं है तो आपकी उचाई का कोई मतलब नहीं उचाई नहीं होती है पतंग की उचाई होती है पेड़ की कि जितना बड़ा होता है उतना ही धर्ती में गड़ा होता है जबकि पतंग की उचाई टिकी रहती है डोर पे जो की होती है किसी और के हाथों में जो जब चाहिए उसे उचा उठा दे जब चाहिए किसी से लड़ा दे जब चाहिए धर्ती पर गिरा दे अब तुम ही सोच लो तुम पतंग की उचाई पाना चाहते हो या पेड़ की क्योंकि पतंग की उचाई पेड़ की उचाई पाने के लिए धर्ती में गड़ना होता है और पतंग की उचाई पाने के लिए किसी के हाथ में डोर देना आपकी मजबूरी होती है साहा और समय की सीमा है इसलिए चार पंक्ति देना चाहता हूँ इस देश की राजनीती कुछ का है लेकिन हम क्या सोचे मुल्क हमारा भी है तब कहना चाहता हूँ कि आज एक बार कहें आखरी बार कहें क्या पता तुम ने रहो क्या पता हम ने रहें और जो तालीब अची अब इस्तेमाल करना आज एक बार कहें आखरी बार कहें क्या पता तुम ने रहो क्या पता हम ने रहें मंदिरो मजजित की या किसी इमारत की माटी तो लगी उसमें भाई मेरे भारत की माटी तो लगी उसमें भाई मेरे भारत की लहू था हिंदू का अल्ला सर मिंदा रहा मरा मुसल्मा तो राम कब जिंदा रहा बिखरे बिखरे हैं सबी आओ एक घर में रहें क्या पता तुमने रहो